बिहार बोड बच्चों को बेकूब बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है अब आप बोलेंगे कैसे बेकूब बना रही है तो देखिए इंटर का एडमिशन 17 तरीक से ओनलाइन श्टार्ट कर दिये गया है अब मैं आप लोगों को बता दू बच्चे कमपार्टमेंट का बच्चों से आपको इस्क्यूटनी का वर भरवा हैं बच्चों से आपको आप बच्चों से अबंबर बढ़ाने के चक्कर में रीज चेक कराने के लिए अपलाई कर दिये साथ में वो बच्चे क्या किये कि कमपार्टमेंट का भी जाम दे दिये अब बताईए ना इसकूटनी का आप रिजॉल्ट दिये और आप 17 तरीक से बच्चे करे तो करे क्या उनके पस रिजॉल्ट ही नहीं है जो बच्चे स्क्यूटनी अपलाई किये उनका रिजॉल्ट कहाँ है जो बच्चे कमपार्टमेंट अपलाई किये उसका रिजॉल्ट कहाँ है आप बताईए कि ऐसे कि emerging future y내 कुन है बिहार बॉड यैसा बॉड बनाता है बच्चों को ना ही स्क्यूटनी इस से KYP बच्च करा हैं आप कहाँ से बच्चे दोडए KYP के लिए समझ नहीं आ रहा है बिहार बोट के दिमाग में चल क्या रहा है KYP olare UK बच्चों को 33zeitig बच्चों को KYP करना जरूरी है आप सोच रहिंKit kayp है क्या KYP आप लोगों को करना पड़ेगा DRCC office में जाके KYP के लिए apply करना पड़ेगा तब ही जाके आपको mark sheet मिलेगा बहुत समस्या बहुत लोचा है बिहार बोड़ है तो सब चीज लोचा है आप इतना समझे कि आप लोगों को जाकर DRCC office जाना पड़ेगा और जाके KYP कराना पड़ेगा तब ही जाके आप लोगों को mark sheet मिलेगा अन्देथा नहीं मिल पाएगा तेंथ पास किया है चाट 12 पास किया है 17 से online पर किरिया चालू हो गई आप बच्चे online भी करने से रहें जब वो अब DRCC दोरेंगे कि online के लिए दोरेंगे और 17 से 26 तक डेट रखा गया है मेरा बस इतना सा निवेदा ने कि 17 से 26 के जगा पर आगे दोचार बढ़ाया जाए यानि कि कम से कम 15 जून तक ले जाया जाए यानि बच्चों को 20 से 25 दिन का मौका दिया जाए online करने के लिए बस इतना ही करना चाहता हूं कि बच्चों के पास certificate ही नहीं है आखिर online कैसे करें आप दे दीजी scrutiny का result आप दे जीजी compartment का result बच्चे भी सारे बच्चे apply कर लेंगे admission करा लेंगे बच्चों को क्या है admission कराने से मतलब है आप लोग इस बातों को नहीं समझते हैं बिहार गोर एकदम बच्चों को बेकूप बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है